जय श्री ढाम मित्रों स्वागत आपका मेरे चनल पर आज में आपको एक पैनल मीटर जो की वोल्ट एंपियर मीटर है इसके अ करनेंशन के बारे मैं आपको बताऊंगा तो यह जो वोल्ट एंपियर मीटर है basically voltage और current को नापने के लिए use किया जाता है और basically ये पैनलों में ज़्यादा use होता है पर इससे हम हमारे घरों में भी voltage और current को measure कर सकते हैं तो basically मैं आपको इसके basic connection दिखा देता हूँ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये line और neutral दिया गया है तो ये line और neutral voltage measure करने के लिए V1 और V2 यहाँ पर 2 point है तो वही हम voltage यहाँ पर देंगे जो इसको हम power दे रहे हैं वही voltage हम यहाँ पर देंगे तो जो actual voltage होगा वो हमें यहाँ पर जहाँ पर V लिखा होगा यहाँ पर हम वो voltage शो करेगा और current चेक करने के लिए तो यहाँ पर आपको पता है हम सीरीज में current चेक करते हैं तो यहाँ पर अल्रेटी नोने CT inbuilt दी गई है यह current transformer है तो जैसे इसके अंदर से कोई वायर पास होगा तो उसका current measure करके यह हमें यहाँ पर MPI के जगे पर current शो कर देगा तो चलिए इसके connection हम शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम इसे power देने के लिए फिर्स और neutrally यहाँ पर लगाते हैं इसका तो हमने दो वायर ले लिया यहाँ पर और यह line और neutral है ठीक है तो line और neutral के साफ में हम इस meter को भी loop में डालेंगे जिससे कि यह voltage मेजर कर पाएगा यह देखिए हमने एक neutral को यहाँ पर loop कर दिया है और इसके neutral में यहाँ पॉइंट ही neutral का है यहाँ पर हम neutral को voltage कर देते हैं तो दोस्तों यहाँ पर हमने neutral को डाल दिया है और इसे ही हम यहाँ पर फेस वाले वायर को भी इसके साथ में ही जोइन कर देंगे जो यह वाला है यहाँ पर यह line वाला option है इसमें हमने line को add up कर दिया है अब basically हमने जो भी connection किये हैं इसमें अगर हम अगर power अब भी देखेंगे तो basically meter सिफ on होगा यहाँ पर हमें reading नहीं देगा पर अगर इसके हमको reading देखना है तो इसका जो second वाला है V1 और V2 point हमें यहाँ पर भी voltage provide करना होगा जो कि हमें measure करना है यह जो हमने दो तार यहाँ से loop में निकाले थे वही तार हम V2 V1 और V2 पर भी डालेंगे देखें मैं पनेक करके दिखाता हूं यह न्यूटल को हम न्यूटल वाले point पर डाल दिया है और अब हम face वाले wire को पर डाल देंगे तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं यह हमारा voltage के लिए connection पूरे हो चुके हैं यहाँ पर basically मैं आपको connection समझा देता हूं देखें यहाँ पर एक line और neutral को option है थोड़ा पास से मैं आपको दिखाना चाहूंगा यह देखे line और neutral और उसी opposite में यहाँ पर V1 और V2 दिया गया है line और neutral जो है वो meter को power देने के काम आता है श्रीफ और जो line और neutral है यहाँ से हमने meter को power दिया है और यह जो V1 V2 है यहाँ से हम voltage को measure करेंगे अब मैं इसको power up करके आपको एक बार दिखाता हूं कि यह हमारा क्या voltage शो करता है तो यह दोनों तार थे हमारे line और neutral वाले यहाँ पर मैं supply देता हूं तो देखते हैं हम क्या आता है आपसे कि यह देखते हूं कि हमारे meter चालो हो चुका है और आपको बताना चाहूंगा यहाँ पर देखिए आपको कुछ रेडिंग शो हो रही है तो जो हमारा अभी exact voltage है 232 voltage है और यहाँ पर चुकी कोई भी current अभी हमने connect नहीं किया है इसलिए current यहाँ पर zero show कर रहा है अब आपको मैं इसमें current भी यहाँ पर बताता हूं current कैसे measure करेंगे तो फिलाल इसे बंद कर देता हूं मैं इस light का जो face वाला वायर है वह इस city में से निकालके और यहाँ से आपको बताता हूं है यह जो हमने face वाला वायर था यह city में से निकाल लिया है light का और यह जो neutral वाला वायर है इसको तो हम neutral में ही देंगे तो यह जो मेरे face को मैं city में से निकालता हूं city में से निकालने के बाद में इसे भी साथ में यहाँ पर face के साथ में connect कर देता हूं अब हमारा यह जो लोड वाला वायर है यह city में से निकल चुका है तो जो भी हमाई reading आएगी वह हमारी current की reading यहाँ पर आपको show हो जाएगी तो देखे दोस्तों इससे में वापस से पावर आउन करता हूं इस बार कि यह देखे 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 होंगे इसमें झाल कर दो, प्या है ए यहाँ झाल